चुनावी साल आते ही बीजेपी मिशन 2024 में जुट गई है। आगामी चुनावी रणनीति तैयार करने के लिए बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Haryana दौरे पर हैं। गुरुवार को पंचकूला में जेपी नड्डा ने लोकसभा चुनाव 2024 में जीत के लिए कार्यकर्ताओं को महत्वपूर्ण टिप्स दिए। इसके साथ ही जेपी नड्डा 6 जनवरी को पंचकूला में भव्य रोड शो करने वाले हैं। बता दें, जेपी नड्डा गुरुवार 4 जनवरी को सबसे पहले Haryana विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता के घर पर पहुंचे, जहां भाजपा प्रदेश अध्यक्ष नायाब सैनी और संगठन मंत्री फणींद्र नाथ शर्मा ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान जेपी नड्डा ने विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता और प्रदेश अध्यक्ष नायाब सैनी से बातचीत भी की। BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा Haryana दौरे पर हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आज हिमाचल के सोलन और शिमला दौरे पर हैं। शनिवार 6 जनवरी को वो पंचकुला आएंगे। इस दौरान जेपी नड्डा आगामी चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी करेंगे। जेपी नड्डा 6 जनवरी को पंचकुला में भव्य रोड शो भी करेंगे। Haryana भाजपा के पदाधिकारियों ने बताया कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल समेत Haryana प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष नायाब सैनी और संगठन मंत्री फणींद्र नाथ आज यानी 5 जनवरी सुबह साढ़े दस बजे प्रदेश के सभी नवनियुक्त जिला अध्यक्षों के साथ पंचकुला में पंचकमल कार्यालय में बैठक करेंगे। Haryana विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने बताया कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 6 जनवरी को पंचकुला में भव्य रोड शो करेंगे, जिसमें सभी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं समेत बड़ी संख्या में लोग शामिल होंगे। ये road show housing board light point से शुरू होकर सेक्टर 7, 8, 9, 10, 11 से होते हुए पीडब्ल्यूडी विश्राम गृह के सभागार में पूरा होगा। इसके अलावा आगामी चुनावी रणनीति को लेकर शनिवार 6 जनवरी को ही जेपी नड्डा पंचकुला में बीजेपी कोर ग्रुप की मीटिंग करेंगे। Haryana विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने पार्टी कार्यकर्ता को संबोधित करते हुए बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का उनके आवास पर आकर उन्हें आशीर्वाद देने पर धन्यवाद प्रकट किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी की 3 राज्यों में प्रचंड जीत के बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा पहली बार Haryana की भूमि पर पहुंचे हैं। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के Haryana विशेष रूप से पंचकुला आने पर कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कार्यकर्ता लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनावों में एकजुट होकर काम करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इन चुनावों में बीजेपी की बड़ी जीत होगी।